हम दक्षिन भारत की बात करते हैं, तो पहले मैं दक्षिन भारत के कुछ मुद्दों के बारे में उठाऊंगी BJP का एक ऐसा नीता तमिलनाडू में उभर के आया है, जो इसके लिए मीडिया इटेंशन काफी कुछ आ रहा है, वो है अन्नमलाई जी तो वो काथी कॉंफिडेंट है कि तमिलनाडू में BJP को डबल डिजिट फिगर आएंगे, तो क्या ये उनका ओवर कॉंफिडेंस है कि आप भी तमिलनाडू इतनी भारी जा चुके हैं पहली बात है कि तमिलनाडू जनसंग के जमाने से और भारती जनताबाटी मैं कहता हूं पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खब चुकी है तो एक निरंतर काम चला है जब कॉंग्रेस से लोग निराश हुए तो पादेशिक पक्ष्ण की दर्प गए ह और लंबे अर्शे तक पादेशिक पक्ष्ण का जो कुछ भी कामकाज देखा है अब लोग निराश हो गए है निराशा के इस माहुन में उन्होंने दिल्ली में भाजपा की सरकार का मोडेल देखा हिंदुस्तान में अन्य राज्यों में भाजपा की सरकार का मोडेल देखा देजबर में जो तमिल बंधू रहते हैं उन्होंने अपने घरों में जाके बताया भी हम जिस राजी में रहते हैं वह तो यह हो रहा है तो लोग स्वाभावी तमिल प्रजान कमपरिजन करने लेगी कि जो हव्वा खड़ा किया गया था यह तो अच्छा काम कर रहे हैं अब यह मैंने पमिल ओढार्षिस रंगम किया तो तमिल आणवी डियेंग के पार्टी ओ उल्हें लोग इ今 ब्लड़ी वाले पाननीपूरी ओर्ण करके अर्या को तो ईंगरे कंशhta कारवाऑ यह तो बढर दिख्ता है बड़े प्रागदी हो रहे हैं आईटिया नेटवर्क बड़ा ले लगा और उसके कारण डियम के परती जवर्दस गुस्सा पैदा हुआ हुआ है इतना बड़ा गुस्सा पैदा हुआ है ओ गुस्सा पैदा डायवर्ट हो रहा है बीजेपी की तरफ पॉजिटिव बे में और अन्नामलाई एक बहुत ही अच्छे आटुकुलेट है यंग है बहुत ही अपनी कि आई पीएस केडर में बहुत बड़ी प्रतिष्ठित नोकरी छोड़कर के आये हैं दूसरा लोग सोते कि यह इतना बड़ा हुनहार केरिये छोड़के आया अदमी तो डीम्क एए डीम्क में चला जागा उसकी तो जिन्गी बन जाते है तो वह बाना नहीं गया वो बीज अदमी में गया है मतलब कुछ मेटल है कुछ अच्छे इरादे वाला इंसाल लगता है तो स्वाभाई गुरुप से उसके आकरशन का केहिदर बना है और मेरी पार्टी की बिसेस्ता है हम हर स्तर के हर छोटमंडे कार करता है जिसमें ख्रमता है उनको उसर देते हमारा कोई परिवारवादी तो पार्टी है नहीं परिवार से चलित पार्टी नहीं है जिन पार्टीों में आप दे फैमिली, बाइद फैमिली और फोर दे फैमिली होता है और इसलिए हमारी हां तो हर एक को अशर मिलता है